नमस्कार दोस्तो सुब्धनेट चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स जो यामा की तरफ से most awaited bike रही है यामा XSR 125 ये इंडियान मार्केट में launch होने जारी है आज मैं इस bike का full specification review और इस bike का confirm launching rate जो की 100% proof के साथ रहेगा और बताऊंगा इस bike में आपको क्या के नए features देखने हूं मिल रहे है जो कि इंडिया में first in segment रहेंगे और फ्रेंड्स ये bike जब इंडिया में launch होगी तो personally मैं खुद जाकर ये bike खरीदूँगा फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल कर लिजे subscribe और बेल इकन या notification और पर दबाई ताकि आपको latest bike से related content मिलता रहे तो फ्रेंड्स इस चीज का मैं आपको 100% proof दे रहेता हूं कि ये bike कितने price में और कप तक launch हो जाएगी तो आप देख सकते हैं मैं जिंग बिल्स की site पर चला गया हूं इसका जो expected price रखा गया है 1.35 lakh rupees के round रखा गया है मतलब on road ये bike आपको 1.5 lakh रूपे में पढ़ने वाली है और जिसका जो expected launch date है वो है 2022 के अगस्त में आपको देखने को मिल जाएगी इंडन market में और ऐसा ही जिंग विल्स की site पर नहीं और बाकी sites में भी दे रखा है इसलिए मैं आपको 100% proof के साथ बता देता हूं आप देख सकते हैं बाइक देखो पर भी वही date लिखी हूँ है same to shame मतलब ये बाइक आपको अगस्त 2022 में देखने को मिल जाएगी जिन लोग को विश्वास नहीं हो रहा होगा उनको मैं तो विश्वास दिला नहीं सकता हूँ जब बाइक launch हो जाएगी इंडिया में तब उन लोग को जाके विश्वास होगा फिर वो लोग कहेंगे इसमें मेरा घाटा मैं बरबाद हो गया हूँ जादा अपन second cheese की बात करें तो वो रहेगा इस bike का looks and features friends इस bike का look एकदम retro style में रख्रा गया है जो की इंडिया में first in segment है friends सबसे पहले बात कर ले हैं इस bike के front look की इस bike के front में आपको circular shape का LED light का setup दिया गया है और ये lights two section में divided हैं possibility एक upper section एक lower section बात कर लें इसके indicators की तो वो आपको hellosan based ही देखने को मिलता है Yama वालो क्या कर रहा है कम सकम LED indicator सो दे देना चाहिए था बात कर ले इसके instrument cluster की तो वो आपको fully digital देखने को मिलता है जिसमें आपको gear position indicator, speedometer, fuel gauge और rpm meter भी देखने को मिलता है वाई Yama XSR 125 में आपको tail light भी full LED light के setup में देखने को मिलती है जो की circular shape में है फ्रेंट्स अब बात कर ले Yama XSR 125 के main main features की फ्रेंट्स इस bike में आपको open chain cover देखने को मिलेगा जिससे आपको बार बार अपने chain को lubricant करवाना पड़ सकता है फ्रेंट्स इस bike में आपको twin disc brake के साथ dual channel ABS देखने को मिलेगा जो की इंडिया में first in segment 125cc bike में दिया जायेगा फ्रेंट्स अब बात कर ले Yama XSR 125 के engine की फ्रेंट्स इस bike में आपको 125cc का single cylinder air cool BS6 sublime engine देखने को मिलेगा और इसमें आपको बजाच पलसर 125 से भी ज्यादा power और टॉर्क देखने को मिलेगा फ्रेंट्स इस bike को retro plus modern दोनों के resigning के साथ बनाये जा रहा है फ्रेंट्स इस bike का mileage इंडिया की 125cc segment में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है ये bike आपको city में easily 60 km प्रते लेटर का mileage देदेगी और फ्रेंट्स इस bike को इंडिया में 125cc का गेम खत्म करने के लिए उतारा जा रहा है फ्रेंट्स होप करता हूँ आपने इस छोटी सी 3 मिनिट की वीडियो से A to Z plus जानकारी कठी कर लिए इस bike से related फ्रेंट्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर से ठोकना और फ्रेंट्स इस चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको ऐसी लेटिस्ट बाइक से related content मिलता रहे